साल 1935 में एक बहुती फेमस इंसान ने पुरी दुनिया के सामने ये भविशयवाणी कर दी कि अगर हिडलर ने पोलेंड के उपर हमला किया तो कुछी साल बाद हिडलर की मौत हो जाएगी अब जाहिर से बात है उस वक हिडलर का पूरे ये उरोप में बहुती तगड़ा इंफ्लूएंस था और उपर से हिडलर दुनिया के सबसे कुरूर शासों को में से एक है और उसके ओपर कोई इतनी बड़ी भविशयवाणी कर दे तो वो चुप बैठेगा क्या? बिल्कुल भी नहीं अब इसके रियक्शन में हिडलर ने भी उस बंदे के उपर दो लाग रिच्चमाक्स का इनाम रख दिया और कहा कि जो कोई भी इनसान इस बंदे को जिन्दा पगड़ गए मेरे सामने लाएगा उसे दो लाग रिच्चमाक्स मिलेंगे जो कि उस वक के हिसाब से तेहरा करोड रुपे होते थे अब इतना तगड़ा इनाम पाने के लिए उस वक के सारे बॉंटी हंटर उस बंदे के पीछे पड़ गए और उस बंदे को पगड़ भी लिया गया अब हिडलर ने उसे टॉर्चर करने के लिए जेल में कैद कर दिया जिसके बाद उसे फांसी की सजाज दी जाने वाली थी लेकिन इसी जेल में कुछ ऐसा चमतकार हुआ जो आस तक के इतिहास में ना तो कभी सुना गया और ना ही कभी देखा गया उस कैदी ने भार खड़े गार्टज को अपनी बातों में कुछ इस तरह से वशमे किया कि उन गार्टज की इन खुट से ही उस कैदी को बहाँ निकाला और फिर बाद में खुट को ही जेल के अंदर बंद कर लिया सुबा जब उन गाट से पूछा गया कि उन्होंने ऐसा क्यों किया तो उनके पास इसका कोई भी जवाब नहीं था उन्हें कुछ याद नहीं था कि उनके साथ फिशली रात को क्या हुआ है और वो कैदी हिडलर की इतनी टाइट सिकॉरिडी होने के बाद भी अपने सर पर करोड़ो रुपे का इनाम होने के बाद भी कुछ इस तरह से गायब हुआ जैसे कि वो कभी पैदा ही नहीं हुआ था अब इस बंदे की स्टोरी इतनी ज़्यादा इंटरस्टिंग और इतनी ज़्यादा मिस्टिरिस है कि काफी बड़े बड़े लोग यहां तकि सर अलबेट आइंस्टीन और जोसफ स्टैलिन इसे इंसान मानते ही नहीं थे और यह आदमी अब तक के इतिहास में बन अब दे मोस्ट डेंजरिस और वन अब दे मोस्ट मिस्टिरियस लोगों के लिस्ट में आता है सन 1895 में पोलन के गोला कावारिया गौँ में एक बच्चे का जनम होता है इस बच्चे का नाम रखा गया वुल्फ मैसिंग जब यह बहुत ही छोड़ा था तब इसकी मां गुजर चुकी थी और इसकी पिता ने दूसरी शादी कर ली थी जिससे इसे दो भाई बहन मिले वुल्फ के पैरेंट्स चाते दे कि वो बड़ा ओके एक रभी बने जो की जुविज धरम के पुजारियों को बोला जाता है और इसलिए उसे बच्चपन में ही सैमिनारी भीज दिया गया अब वुल्फ मैसिंगे एक धारमिक इंसान तो थे लेकिन इतने धारमिक इंसान नहीं थे कि वो एक पुजारी बन जाए और इसलिए वो सब को छोड़ चाड़ के पहुँच गए रेलवे स्टेशन रेलवे स्टेशन के अंदर जो सबसे पहले ट्रेन आई वो उसके अंदर चड़ गए और एक चेयर के नीचे जाके छुप गए और सोचने लगे कि कोई टिकेट केलेक्टर उन्हें पकड़ना ले लेकिन जैसा वुल्फ ने सोचा था वैसा हुआ नहीं कुछी देर बाद एक टिकेट केलेक्टर आता है और वो वुल्फ को नीचे देख लेता है वुल्फ की उमर उस वक्त 15 साल थी और जब टिकेट केलेक्टर उसे टिकेट मांगता है तो उसको पास दिखाने के लिए कुछ भी नहीं था लेकिन तभी वुल्फ ने जमीन पर पढ़े एक न्यूस पेपर के टिकड़े को उठाया और उसे टिकेट केलेक्टर को दे दिया और वुल्ट से बोला कि जब तुम्हारे पास टिकेट है तो तुम छुप क्यों रोए हो अब ये चमतकार देकर वुल्फ बहुत ही जादा सप्राइज हो गए थे और उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उनके साथ ये हुआ क्या लेकिन उनको एक चीश समझ में आ चुकी थी कि शायद वो लोगों को अपनी बातों से मैनुपलेट कर सकते हैं अब घंटों के ट्रेवल के बाद वो ट्रेन पहुची बरलिन और यहां से ही वुल्फ मैसिंग के स्ट्रगलिन डेश शुरू हुए वुल्फ मैसिंग के पास कुछ पैसे वैसे तो थे नहीं और उनकी उमर भी बहुत छोटी थी इसलिए उन्हें अपना पेट भरने के लिए छोटे मोटे काम करने पड़े जैसे कि किसी के घर में बरतन धोना या जूते पॉलिश करना लेकिन फिर भी उनके पास इतने पैसे नहीं हो पाते थे कि वो अपना दो टाइम का खाना भी खा सके और इसी की वरेसे वो बहुत ज़दा कमजोर रहने लगे और इसी कमजोरी के चलते वो एक दिन 20 सड़क पर बेहोशोकर गिर गए जब वो बेहोशोकर नीचे गिरे तो आसपास की भीड उनके पास जमा हुई और उस भीड ने नोडिस किया कि वोल्फ मैसिंग की ना तो सांसे चल रही है और ना ही धड़कने जितना जल्दी हो सका उतना जल्दी पबलिक ने उन्हें हॉस्पिटर बचाया और हॉस्पिटर पहुँचते ही डॉक्टर्स ने उन्हें डेड डिगले कर दिया अब वुल्फ मैसिंग के परिवार का कुछ अतापता तो था नहीं उसले उन्हें तीन दिन तक हॉस्पिटर के अंदर ही रखा गया और तीन दिन बाद उस हॉस्पिटर के अंदर कुछ ऐसा चमतकार हुआ जिसने वहां के सभी डॉक्टरस को हिला कर रख दिया तीन दिन बाद चब एक नर्स वुल्फ मैसिंग की बॉड़ी के पास पहुची तो उन्हूने नोडिस किया की वुल्फ मैसिंग की इंगलिया हिल रही है जिससे देखकर वह भुशाता घहब रहा गई जिसके बाद उन्होंने तुरंद वुल्फ मैसिंग की हार्ट बेट चेक करी तो उन्हें पता लगा कि वुल्फ मैसिंग तो जिन्दा है वो कभी मरे ही नहीं थे कमजोरी की वरे से वुल्फ मैसिंग की हार्ट बीट इतनी ज़ादा कम हो गई थी कि जिससे पता ही नहीं लग पा रहा था कि वुल्फ मैसिंग अभी जिन्दा है या मर गए है लेकिन वो अभी भी जिन्दा थे वो अपनी हार्ट बीट इतनी ज़ादा कम कर लेते थे जिससे लोगों को लगता था कि वुल्फ मैसिंग मर गए है लेकिन कुछी घंटे बाद वो दुबारा से रिवाइव कर जाया करते थे सिर्फ यही नहीं बलकि उस सरकस के अंदर वो अपने टैलेंट की मदद से लोगों की खोई हुई चीज़े और छुपी हुई चीज़े भी ढूंड लिया करते थे वो ऐसे लोगों का भी माइंड डीट कर लिया करते थे जिससे वो अपनी लाइफ में पहले कभी नहीं मिले और वो ये काम बहुत ही एकुरेटली करते थे और वो भी बिना किसी ट्रिक के और अपने इसी टैलेंट की वरे से वुल्फ मैसिंग अप पूरी दुनिया भर में फेमस होने लगे वो इतने जादा फेमस होगे थे कि उन्हें गली गली का बच्चा बच्चा तक जाने लग गया था वो अपने टूर के दुरान जब वियना पहुँचे तब उनकी मुलाकात हुई सर अलबिट आइंस्टीन से और सिग्मेंट फुरेट से वो दोनों मैसिंग के बारे में बहुत कुछ सुन चुके थे और इसी चीज़ को वो परसनली टेस्ट करना चाते थे जिसके बाद वुल्फ मैसिंग ने सिग्मेंट फुरेट को बोला कि आप अपने मंद में कुछ भी सोचो और मैं उसको पूरा करके दिखाऊंगा सिग्मेंट फुरेट ने अपने मंद में मैसिंग को बोला कि वो बातरूम जाए और वहाँ से एक छोड़ी सी चीमटी उठा कर लाए और उस चीमटी से आइंस्टीन की मूच के तीन बाल नोच ले जिसके बाद वुल्फ मैसिंग बातरूम से एक चीमटी लेकर आते हैं उसके कुछ सालों बादी हिडलर की मौत हो जाएगी वो भी सिउसाइट से और अगर तुम इतिहास के पन्ने पलट कर देखोगे तो ये भविश्य अमारी 100% सच निकली थी अब इसके बात क्या हुआ वो मैंने तो मैं वीडियो की स्टार्टिक में बताई दिया था कि कैसे हिटलर ने वुल्फ को जेल में बंद किया और कैसे वुल्फ जेल से भाग निकले अब वुल्फ मैंसिंग के सर पर दो लाग रिच मार्स का इनाम था इसलिए वो अपनी जान बचा का यूरोप से भाग कर पहुँच गए सीधा यूवेससर और यही वो वक्त था जब वुल्फ मैंसिंग की लाइफ के सबसे ज़ादा चैलेंग डेश शुरू होने वाले थे अब क्योंकि वो दुनिया भर में फेमस थे इसलिए जैसे ही वो यूएससर उतरे वैसे ही उनके बारे में पता चला किसको जोसफ स्टैलिन को जो उस वक्त यूएससर का बहुत ही पाव़फूल और बहुत ही रूथरेस डिक्टेटर था अब जोसफ स्टैलिन ने भी वुल सबसे पहला चैलिंज दिया वो सबसे पहला चैलिंज था कि तुम्हें अगले दिन मुझसे मिले कंट्री हाउस आना पड़ेगा वो भी बिना किसी परमिट के बिना किसी परमीशन के अब जाहिर सी बात है तुम उस वक्त के सबसे बड़े डिक्टेटर से मिलने उसके कंट् करते हुए बड़े अराम से जोसेश टैलिंग के पास पहुंच भी गए उन्होंने अपने टैलिंड के धंब सभी सिगरडी मेंबर्स को ये मानने पर मजबूर कर दिया कि वो उनके आर्मी चीफ हैं खैर इसे जोसेश टैलिंग शौक तो हुआ लेकि वो इतना ज़ादा इंप पर बैटे कैशियर को एक कोरा कागज पकड़ाते हैं एक ब्लैंक पेपर और वो ब्लैंक पेपर देखकर नजान ने उस कैशियर को ऐसा क्या हुआ कि वो बड़े आराम से अंदर गया और एक लाग रूबल निकाल कर भी पापस आ गया अब इस पॉइंट तक आकर जोसेश ने वुल्फ मैसिंग से ये पूचा कि तुम कब मरने वाले हो तो उसका जवाब देते वे उसने बोला कि आपके बाद और जब जोसेश टैलिन ने ये पूचा कि मैं कब मरने वाला हूँ तो उसका जवाब देते वे वे वुल्फ मैसिंग ने बोला कि बहुत जल्द ये सब चुनते ही जोसफ स्टैलिन भी होश होकर कारपेट पे गिर गया जिसके बाद उसके हमेशा तबे खराबी रहती थी और उसके कुछ महिने बाद सच में जोसफ स्टैलिन की हार्ट अटेक से मौत हो गई यहां तक कि वुल्फ मैसिंग ने वर्ड वार टू की डेट तक प्रेडिट कर दी थी और उनकी ये प्रेडिक्शन भी बिल्कुल सही साबित हुई थी उन्होंने ये तक कह दिया था कि सोवेट यूनियन के टैंस बर्लिन के अंदर घुसने वाले हैं यानि उनकी अब तक ही की गई सभी प्रेडिक्शन सच निकली थी यहां तक कि उनकी खुद की मौत भी उन्होंने बोला था कि मेरी मौत सेवरल औरगन फेलियर से होगी और गैस वाट आट नवंबर 1974 को उनकी मौत सेवरल औरगन फेलियर से ही हुई थी अब इनके बारे में जितना कुछ भी इंटरनेट पे मौझूद था वो मैंने तुम्हें सब बता दिया इसके अलाबा इनके बारे में किसी को कुछ नहीं पता कहीं लोगों का ये माना था कि वुल्फ मैसिंग के पास कुछ सूपा पावस है तो कहीं लोगों का ये भी माना था कि वुल्फ मैसिंग और कोई ने बलके कोई टाइम ट्रेवलर है जिसने फ्यूचर से पास में ट्रेवल किया है वेल इसके पिछे सच्चाई क्या थी ये तो कोई नहीं जानता वुल्फ मैसिंग तो कपके मर चुके हैं और ये राज की उसी के साथ चला गया है सर वेल अगर आज की वीडियो तुम्हें पसंद आईए